Jharkhand high court ने मशरख के विधायक अशोक सिंह हत्याकांड में बिहार के पूर्व बाहुबली सांसद Prabhunath Singh और उनके भाई दीनानाथ सिंह को दी गई उम्रकैद की सजा को बरकरार रखा गया है। हाईकोर्ट ने शुक्रवार को निचली अदालत के फैसले को चुनौती देने वाली याचिका को खारिज कर दिया, लेकिन हाईकोर्ट ने संदेह के आधार पर Prabhunath Singh के भतीजे रितेश सिंह को इस मामले में बरी कर दिया गया है। दरअसल झारखंड हाईकोर्ट के न्यायाधीश अमिताभ कुमार गुप्ता एवं न्यायमूर्ति राजेश कुमार की खंडपीठ ने उस चर्चित मामले में अपना फैसला सुनाया जिसमें पूर्व बाहुबली सांसद एवं उनके भाई को बिहार के मशरख के तत्कालीन विधायक अशोक सिंह की हत्या का मुख्य षड्यंत्रकारी माना गया था। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में निचली अदालत के फैसले को बरकरार रखा। वहीं हाईकोर्ट ने Prabhunath Singh के भतीजे रितेश सिंह को राहत देते हुए उनके खिलाफ निचली अदालत द्वारा दिए गए फैसले को पलट दिया और इस मामले में संदेह का लाभ देते हुए बरी कर दिया। Prabhunath Singh, दीनानाथ सिंह और रितेश सिंह तीनों को करीब दो दशक पुराने मशरख के तत्कालीन विधायक अशोक सिंह हत्याकांड में हजारीबाग की निचली अदालत ने दोषी पाते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। साथ ही अदालत ने सभी पर चालीस चालीस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया था, जिसके बाद तीनों ने दो हज़ार सत्रह में हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसका फैसला कोर्ट ने आज सुनाया। आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ पंचानवे में तत्कालीन विधायक अशोक सिंह की उस समय बम फेंक कर हत्या कर दी गई थी जिस समय वह अपने सरकारी आवास पर लोगों से मिल रहे थे। इस मामले में उनकी पत्नी चांदनी देवी ने पूर्व सांसद Prabhunath Singh के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई। इसमें हत्या के पीछे की वजह राजनीतिक लड़ाई बताया गया, क्योंकि Prabhunath Singh को ही हराकर अशोक सिंह विधायक बने थे। News desk.